चिंकी, तू क्या कर रही है मेरे मोबाइल के साथ? तुझे बोला है ना मेरे मोबाइल को हाथ मत लगाना।
भैया मैं तो मोबाइल में गेम खेल रही थी।
बित्ते भर की है और चली मेरे मोबाइल में गेम खेलने। जा, जाके अपनी गुड़िया से खेल।
बित्ते भर का बोला, रुको अभी बताती हूँ मम्मी को। मम्मी भैया मार रहा है, मम्मी देखो भैया मार रहा है।
अरे मैंने कहा मारा, तू रो क्यों रही है? मम्मी मैंने कुछ नहीं किया, ये फालतू में रो रही है।
तेरे यही लक्षण रहे ना तो तुझे मैं हॉस्टल में भेज दूँगी। और ये क्या मोबाइल लेकर बैठे हो सुबह सुबह? चल जा, जाकर पढ़ाई कर।
जाता हूँ। चिंकी, तुझे तो मैं छोड़ूँगा नहीं। हम भी मोबाइल। मेरा मोबाइल ये तो टूट गया।
अच्छा हुआ टूट गया, ऐसे भी मैं इसे चूरने वाली थी। यही दिमाग खराब कर रखा है तुम्हारा।
मम्मी मैं जाती हूँ देखने। कौन हो तुम?
मैं पंखा लगाने वाला मिस्त्री हूँ।
मम्मी पंखा लगाने वाला मिस्त्री आया है।
बताइयो कहाँ लगाना है पंखा?
चिंटू जा अपने कमरे में पंखा लगवा ले।
अंकल चलो मेरे कमरे में।
मैं भी चलती हूँ, देखूँगी पंखा कैसे लगाया जाता है।
जब तुझे चलना नहीं आता है तो तू पीछे पीछे आती क्यों है? पूरा पंखा गिरा के तोड़ दी।
का तोड़ दिए? ई का पूरा पंखा गिरा दिए? ठीक से लगाना नहीं आता है, ऐसे ही मिस्त्री बनकर आ गए हमें लूटने को।
इसमें मेरी क्या गलती है? अपनी बिटिया को समझाओ, वो आकर टकरा गई हमसे।
मम्मी हम कुछ नहीं किए, ये अंकल ही बीच में खड़े थे।
ई तो है ही एक नंबर की शैतान, तुमका तो देखना चाहिए था। पूरा पंखा तोड़ दिया, पतो है कितने का था?
मम्मी पूरे दो हजार रुपया का।
पंखा खराब हो गया है, बनाकर लगवाना पड़ेगा। बोलियो लगाई दे।
हमका ना ही लगवाना है, ऐसा करो ये पंखा तुम ले जाइयो और दो हजार रुपया दे दो हमका।
हम काहे दे पैसा?
अंकल पंखा तो तुम तोड़े ना, तो पैसा कौन देगा?
चुप करो, एक नंबर की बदमाश बच्ची है।
हाँ हाँ हाँ, अंकल डांट रहे हैं। हमरी बिटिया को काहे डांट रहे हो? पैसा निकालो और जाओ यहाँ से।
ये कैसा फैमिली है, पंखा अपने तोड़ता है और पैसा हमसे माँगता है। मेरे पास कोई पैसे वैसे नहीं है, भाग जाता हूँ यहाँ से।
कहाँ गया?
अम्मा लगता है भाग गया।